सभी दोस्तों को नमस्कार है। दोस्तों आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। गर्मियां और तापमान काफ़ी बढ़ चुकी है, इसलिए बहुत ध्यान से और पेशेंस से काम करिए, अच्छी गुड प्रैक्टिस करते हुए। आज का जो मुख्य टॉपिक है हमारा वो है एयर कंडीशनरों में आग लगने के हादसे काफ़ी बढ़ रहे हैं और विस्फोट होने के हादसे भी काफ़ी बढ़ रहे हैं। उन सभी पर आज हम विचार करेंगे और मुख्य कारणों को चर्चा का विषय बनाएंगे। जब भी आप दोस्तों नया air conditioner लगवाएं तो कोशिश कीजिए कि आउटडोर यूनिट को छायादार स्थान पर लगवाएं। ये एक आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट की यूनिट है। इसका ग्रिल टेम्परेचर 18 डिग्री प्लस सेंटीग्रेड से ऊपर जा रहा है, जो कि एक अच्छा साइन नहीं है। एक स्वस्थ air conditioner का ग्रिल टेम्परेचर दोस्तों मिनिमम प्लस सात डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर मैक्सिमम प्लस पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड तक के आसपास होना चाहिए, जब भी हमारा air conditioner अच्छी तरह से कूलिंग कर पाएगा। दोस्तों air conditioner एक मैकेनिज्म है जिसमें सभी पैरामीटर सही होने चाहिए, यानी कि जब हमारा air conditioner हम चालू करते हैं तो ये हमारे कमरे को ठंडा करने के बाद अपने आप को भी उसी गैस से ठंडा करता है। और अगर इस साइकिल में कहीं बाधा आती है तो कंप्रेसर गर्म होता है और उस कंप्रेसर के गर्म होने के बाद कोई भी हादसा हो सकता है अगर वो एक मैक्सिमम लिमिट क्रॉस कर जाए। यानी कि दोस्तों आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट एक हाई प्रेशरेबल गैस है और अगर हम air conditioner लगवाते समय या फिर हमारी गलतियों की वजह से, टेक्नीशियन की गलती की वजह से हम गुड प्रैक्टिस की बजाय बैड प्रैक्टिस करते हैं तो आग लगने का कोई भी कारण हो सकता है। जब भी आप air conditioner लगवाएं तो हमेशा वैक्यूम करवाने के बाद ही गैस को अपनी यूनिट में रिलीव करने दें। अभी आप देखिए ये एक air conditioner है, इसका बैक प्रेशर भी ठीक है लेकिन कूलिंग नहीं है। उसका क्या कारण है दोस्तों? उसका कारण है सिस्टम में अनकंडेंसेबल गैसों का होना, मॉइस्चर या नमी का होना, ठीक प्रकार से रेफ्रिजरेंट का ना भरना। इससे क्या होता है कि जो हमारा वर्किंग प्रेशर है वो काफ़ी बढ़ जाता है और उससे कंप्रेसर का तापमान बढ़ता है। गैस का प्रेशर बढ़ेगा तो तापमान भी बढ़ेगा और इससे अगर हमने कोई पाइप इंस्टॉलेशन के दौरान कमज़ोर लगा दी है, आर बत्तीस के मापदंड के अनुसार नहीं लगाई है, तो वो फट जाएगी और उससे एकदम से आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट निकलेगा। ये ठीक है कि आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट ए टू कैटेगरी की फ्लेमेबल गैस है, लेकिन अगर वो एकदम से ज़्यादा मात्रा में निकलेगी और कहीं ओपन फ्लेम के संपर्क में आ जाएगी तो आग लगना निश्चित है। अभी आप ये एक दूसरा air conditioner देख रहे हैं, ये भी आर बत्तीस का है और इसका जो बैक प्रेशर है दोस्तों वो भी 120 के आसपास है, जो कि एक नॉर्मल बैक प्रेशर है जो आर बत्तीस का होना चाहिए। इसकी दोनों पाइपर पर आप मॉइस्चर देख सकते हैं, यानी कि ये यूनिट अपने साइकिल को ठीक प्रकार से चला रही है। इसे गैस कमरे, जो हमारी गैस है वो कमरा ठंडा करने के बाद यूनिट में वापस आ रही है, जिससे हमारा कंप्रेसर ठंडा हो रहा है। इसलिए समय पर सर्विस करवाएं, चाहे सीजन में एक की बजाय दो सर्विस करवाएं।
कोशिश कीजिए जब भी आप नई यूनिट लगवाते हैं तो अपने टेक्नीशियन के पास खड़े होकर उसे फोर्स कीजिए कि वैक्यूम करने के बाद ही सिस्टम को गैस रिलीव करे सिस्टम के अंदर, तभी आपकी यूनिट ठीक प्रकार से काम कर पाएगी। नहीं तो ये समझ लीजिए कि अगर आपने वैक्यूम की प्रक्रिया को नहीं निभाया तो आपकी यूनिट, चाहे वो नई हो चाहे वो सत्तर हज़ार रुपये की हो, बिना वैक्यूम के उसकी कूलिंग कैपेसिटी बीस परसेंट से कम हो जाएगी और उसकी सेल्फ लाइफ भी घट जाएगी। इसलिए ये सभी बातें आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि अगर सिस्टम में अनकंडेंसेबल गैसें रह जाती हैं उससे हमारे यूनिट का तापमान और प्रेशर बढ़ेगा, जिसकी वजह से जो हमारा ऑयल हमारे कंप्रेसर में है उसका फ्लैश पॉइंट नज़दीक पहुंचने के कारण हमारे ऑयल में आग लग जाती है। यही मुख्य कारण होते हैं।